आज रास्ता बना लिया तो कल मंजिल भी मिल जाएगी। हौसलों से भरी यह कोशिश एक दिन जरूर रंग लाएगी, जरूर रंग लाएगी। प्यारे विद्यार्थियों, एक बार पुनः आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। आज हम बात करेंगे BA पार्ट थर्ड इतिहास सेकंड द्वितीय गेस पेपर या मॉडल पेपर की, जिसका नाम होगा भारतीय संस्कृति के मूल आधार। 2023 सेकंड पेपर है इतिहास का, BA तृतीय वर्ष का। प्यारे विद्यार्थियों, नए पैटर्न के अनुसार, क्योंकि पिछले वर्ष पैटर्न कुछ और था और इस वर्ष पैटर्न यूनिवर्सिटी ने कुछ और कर दिया है। हमारा लक्ष्य आपकी सफलता, आपकी सफलता। प्यारे विद्यार्थियों, जीतेंगे हम ये वादा करो, जीतेंगे हम ये वादा करो, कोशिश हमेशा ज़्यादा करो, ज़्यादा करो, किस्मत भी रूठे पर हिम्मत ना टूटे, पर हिम्मत ना टूटे, मजबूत इतना इरादा करो, मजबूत इतना इरादा करो। प्यारे विद्यार्थियों, अपना समय तीन घंटे का होगा पेपर का, प्रश्न पत्र सौ अंक का होगा प्यारे विद्यार्थियों, क्योंकि पिछली बार डेढ़ घंटे का पेपर था, इस बार तीन घंटे का है। ज़्यादा से ज़्यादा लिखना और पेज भरना प्यारे विद्यार्थियों। महत्वपूर्ण प्रश्न 2023, सदा मुस्कुराते रहो, मेरी तरफ से बेस्ट ऑफ लक है आप सभी को, आपका पेपर बहुत ही अच्छा जाए। खंड ए, सेक्शन ए, जो मैं बार बार कहता हूं, आपके पेपर में तीन सेक्शन होंगे, ए, बी और सी। तो सबसे पहले हम बात करते हैं सेक्शन ए की। पेपर में कुल दस प्रश्न होंगे, सभी करने हैं, सभी अनिवार्य होंगे, कोई अथवा नहीं होगा प्यारे विद्यार्थियों। प्रत्येक प्रश्न दो अंक का होगा, पचास शब्दों में उत्तर देना होगा आपको, एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, चार लाइन या फिर पांच लाइनों तक, एक दो लाइन एक्स्ट्रा कर सकते हो प्यारे विद्यार्थियों, क्योंकि आप हिस्ट्री के स्टूडेंट हो, जो कि दस इंटू दो बराबर बीस अंक का होगा सेक्शन ए। और ये है छोटे टॉप मोस्ट क्वेश्चन। वैसे प्यारे विद्यार्थियों, ये पेपर बहुत ही महत्वपूर्ण है, भारतीय संस्कृति के मूल आधार नॉलेज वाला भी है और ये मानो कि अच्छे नंबर बनाने वाला पेपर भी है ये, इसलिए इसे तो अच्छी तरीके से पढ़ना, क्योंकि आगे कंपटीशन में भी ये पेपर जरूर काम आएगा। वैसे छोटे क्वेश्चनों का कोई गेस नहीं बनता, कोई गेस नहीं लगाया जा सकता, क्योंकि कोई भी शब्द उठा करके पेपर सेटर छोटा क्वेश्चन पूछ सकता है, किसी के बारे में, किसी की टिप्पणी, किसी की दो चार विशेषताएं पूछ सकता है, किसी शहर का नाम, किसी महानायक का नाम, ये मानो कि कोई भी छोटा क्वेश्चन बना सकता है। तो छोटे का वैसे गेस नहीं होता, लेकिन मैंने मेरे अनुभव के आधार पे पिछले पाँच छः वर्षों के पेपर का अध्ययन करने के बाद और इतिहास के व्याख्याता से विचार विमर्श करने के बाद ये टॉप मोस्ट छोटे क्वेश्चन बनाए हैं जो आप तैयार कर लेना। उम्मीद है आपके पेपर में अधिकतर क्वेश्चन इन्हीं में से मिलेंगे। देखो कौन कौन से छोटे टॉप मोस्ट क्वेश्चन बन सकते हैं जो आपको तैयार करने हैं। अच्छी तरीके से इन्हें तो जरूर तैयार कर लेना प्यारे विद्यार्थियों। देखो नंबर एक, सैंधव धर्म की कोई चार विशेषताएं लिखिए। पिछली बार भारतीय संस्कृति की चार विशेषता पूछी थी, इस बार सैंधव धर्म की पूछ सकता है। नंबर दो, चार आर्य सत्य बताइए, जो कि आपने देखा बौद्ध धर्म के चार आर्य सत्य नहीं है क्या? दुख, दुख का कारण, दुख निरोध, दुख निरोध का मार्ग। नंबर तीन, चार पुरुषार्थों के नाम, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष, या फिर किन्हीं चार संस्कारों के नाम पूछ सकता है। जो सोलह संस्कार है ना, उनमें से कोई चार संस्कार जरूर तैयार कर लेना। उसके बाद में नंबर चार, जैन धर्म के त्रिरत्न पूछ सकता है, या फिर जैन धर्म के स्यादवाद क्या है, जैन धर्म में स्यादवाद क्या है, ये क्वेश्चन भी बढ़िया बन सकता है। नंबर पांच, नालंदा विश्वविद्यालय पे टिप्पणी पूछ सकता है, या प्राचीन शिक्षा के दो प्रमुख केंद्र, चाहे वो नालंदा हो, चाहे आप कहोगे तक्षशिला हो, चाहे आप कहोगे वलभी हो, तो ऐसे पूछ सकता है। विक्रमशिला विश्वविद्यालय भी प्राचीन शिक्षा का केंद्र रहा है प्यारे विद्यार्थियों। उसके बाद में नंबर छह, इसे तैयार कर लेना, कालिदास पे आ सकती है, या चरक के बारे में पूछा जा सकता है, या वराहमिहिर कौन थे ये पूछा जा सकता है। तीनों में से एक तो जरूर पूछेगा पक्का, वेरी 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 मोस्ट है। कालिदास, चरक और वराहमिहिर कौन थे। नंबर सात, चैत्य क्या है ये पूछ सकता है, केवल इतना ही देगा, बस आपको इसका व्याख्या करके बतानी है। उसके बाद में अजंता अलोरा इतना ही देगा, तो अजंता अलोरा की गुफा के बारे में आपको बताना है। नंबर आठ, मथुरा कला, बस इतना ही लिखा देगा वो, आपको बताना है कि मथुरा कला क्या थी, उसकी विशेषता, शॉर्ट में संक्षेप में पचास ही तो शब्द लिखने हैं। उसके बाद में नंबर नौ, और ये समाज की स्थापना कब है, किसने की थी, ये पूछ सकते हैं। उसके बाद में दस नंबर, मीराबाई या सूरदास कौन थे, दोनों में से एक के बारे में पूछा जा सकता है प्यारे विद्यार्थियों। उसके बाद में ग्यारह नंबर, गुप्तकालीन मंदिरों की दो विशेषताएं बताइए। बारह नंबर, राजपूत चित्रकला शैली की कोई दो विशेषताएं बताइए। तेरह नंबर, सूफीवाद, इतना ही पूछ सकता है कि सूफीवाद क्या था, या फिर भक्ति आंदोलन पर टिप्पणी आ सकती है। चौदह नंबर, मुगल कालीन दो प्रमुख इमारतें पूछ सकता है। नंबर पंद्रह, दीवान ए आम या फिर दीवान ए खास, इसके बारे में टिप्पणी पूछ सकता है, क्या थी ये दोनों। उसके बाद में सोलह नंबर, शुद्धि आंदोलन, स्वामी दयानंद सरस्वती ने जो चलाया था ना शुद्धि आंदोलन, जो कि हिंदू छोड़ करके अन्य धर्मों में चले गए वो वापस आ सकते हैं और अन्य धर्म के भी हिंदू धर्म में वापस आ सकते हैं, उसे कहते हैं शुद्धि आंदोलन। सत्रह नंबर है फतेहपुर सीकरी या फिर ताजमहल पे टिप्पणी आ सकती है। अठारह नंबर है भारतीय संस्कृति पर पश्चिमी संस्कृति का प्रभाव बताइए, क्या क्या प्रभाव पड़ा। नंबर उन्नीस, विवाह के प्रकार पूछ सकता है, कोई दो प्रकार की विवाह भी और या फिर आठ प्रकार के जो विवाह होते हैं उनके बारे में आपको लिखना होगा। चार आश्रमों के नाम पूछ सकता है प्यारे विद्यार्थियों, जो कि ब्रह्म आश्रम है, गृहस्थ आश्रम है, उसके बाद में वानप्रस्थ है और संन्यास आश्रम है। नंबर बीस, मौर्य कला की दो प्रमुख विशेषताएं पूछ सकता है। तो ये थे आपके सामने टॉप मोस्ट बीस क्वेश्चन। हाँ, कुछ अथवा में भी लगे हुए हैं प्यारे विद्यार्थियों, उनको भी देख लेना। उम्मीद है आपके पेपर में इसी में से क्वेश्चन आएगा प्यारे विद्यार्थियों, ठीक है ना। तो इन बीस क्वेश्चनों को जो भी आपके पास अध्ययन सामग्री है, चाहे आपके पास अच्छे टीचर के या अच्छी मैडम के नोट्स भी हो सकते हैं आपके पास, तो उनसे तैयार कर लेना, या फिर आपके पास कोई टेक्स्ट बुक, जो भी अच्छी पुस्तक है ना अच्छे राइटर की, उससे देख सकते हो। अगर बुक बड़ी लगती है तो पासबुक में देख सकते हो। और फिर आपके पास अंतिम अल्टीनेट जो कि लगभग मेरे सभी प्यारे विद्यार्थियों के पास मिलेगी, वो है वन वीक सीरीज, उसमें चिन्ह लगा करके इन क्वेश्चनों को तैयार कर लेना, जो कि छोटे ही क्वेश्चन है, ज़्यादा बड़े नहीं है, तो ज़्यादा लिखने की ज़रूरत नहीं होगी प्यारे विद्यार्थियों इसके अंदर, लेकिन तैयार जरूर कर लेना, ठीक है ना। जो मैं बार बार कहता हूं ना, इंसान सफल तब होता है जब वो दुनिया को नहीं बल्कि खुद को बदलना शुरू कर देता है, शुरू कर देता है। आप बीए फाइनल में हो प्यारे विद्यार्थियों, ग्रेजुएशन हो जाएगी, चौदहवीं हो जाएगी इस बार आपकी। उसके बाद में आपके सामने कई रास्ते होंगे। हो सकता है आप बीएड के लिए पीटीटी का एग्जाम दो, हो सकता है आप एमए करने के लिए, पीजी करने के लिए कहीं इंट्रेंस टेस्ट दो या सीधे एडमिशन ले सकते हो, या फिर आप पढ़ाई की तरफ न होकर के कंपटीशनों की तैयारी की तरफ जा सकते हो। अन्यथा आपको चौथा रास्ता पता ही है कहाँ पे जाता है। हाँ जी प्यारे विद्यार्थियों, अब देखो खंड ब सेक्शन बी पेपर में कुल दस प्रश्न होंगे अथवा सहित पांच, पांच उनके अथवा, तो प्रत्येक से एक चुनते हुए आपको कितने करने होंगे, पांच करने होंगे लाडी।
जिनमें से पांच प्रश्न करने हैं जी आपको। प्रत्येक सात अंक का होगा, 200 शब्दों में उत्तर देना है आपको, जो कि पाँच इंटू सात बराबर पैंतीस अंक का होगा सेक्शन बी। तो यहाँ पे मैंने दस टॉप मोस्ट क्वेश्चन, हो सकता है एक दो अथवा में भी लगा दिए होंगे मैंने, उनको भी तैयार कर लेना अगर समय हो तो, अन्यथा ये दस तैयार कर लेना। आपके पेपर में इन दस में से दस भी मिल सकते हैं, नौ भी मिल सकते हैं, आठ भी, सात भी, छः भी, पाँच भी, और आपको करने कितने हैं, पांच ही करने हैं। तो ये मानो अपना गेस पेपर हंड्रेड परसेंट आ जाएगा। बस आप तो इन्हें तैयार कर लो, ये कह रहा हूं मैं, इससे ही पेपर बनेगा। अगर अन्य कोई क्वेश्चन आ भी जाता है तो आप उसका उत्तर भी कर सकते हो, अगर आपको इनका अच्छी तरीके से नॉलेज है तो। ये पेपर बहुत बढ़िया है प्यारे विद्यार्थियों, भारतीय संस्कृति के मूल आधार। देखो नंबर एक, भारतीय संस्कृति की मुख्य विशेषताएं बताइए। बढ़िया क्वेश्चन है, इससे तो तैयार कर लेना, अगर समझो तो बहुत बढ़िया है, नहीं समझो तो रट्टा मार लेना, क्योंकि ये सेक्शन बी में भी मोस्ट है और सेक्शन सी में भी मोस्ट है। एक जगह तो पक्का ही मिलेगा, जरूर ही मिलेगा प्यारे विद्यार्थियों। और देखते ही याद कर लेना, Hoshiyar Sir कह रहे थे वही बात हुई, जो कि आप वहां पेपर में खुश हो जाओगे। जो मैं बार-बार कहता हूं ना कि आप हमेशा खुश रहो, मुस्कुराते रहो, प्रेम से मस्त रहो, टेंशन चिंता लेने से कुछ नहीं होगा प्यारे विद्यार्थियों, बस अपने तो मस्त रहो। नंबर दो, बौद्ध धर्म के प्रमुख सिद्धांतों का वर्णन कीजिए। अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, तैयार कर लेना, या फिर इसकी जगह वैदिक धर्म पर टिप्पणी लिखिए, ये भी आ सकता है। तो दोनों तैयार कर लेना, दोनों नहीं करते हो तो बौद्ध धर्म वाला तो जरूर तैयार कर लेना। नंबर तीन, वर्ण व्यवस्था, बस इतना ही लिखा आएगा। वर्ण व्यवस्था के ऊपर आपको टिप्पणी लिखनी होगी, उसके बारे में बताना होगा। या फिर इसकी जगह आ सकता है उपनयन संस्कार से आप क्या समझते हो, जो हमारे सोलह संस्कार है ना, उसमें सबसे प्रमुख सबसे महत्वपूर्ण कोई संस्कार है तो वो उपनयन संस्कार है, उसके बारे में पूछ सकता है। नंबर चार, सोलह संस्कारों पे टिप्पणी आ सकती है, या फिर पुरुषार्थ के जो चार पुरुषार्थ है ना, धर्म अर्थ काम और मोक्ष को समझाइए, ये भी बढ़िया क्वेश्चन है। नंबर पांच, महाभारत पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, तैयार कर लेना, very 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 most important है, जो कि इसका इस तरीके से भी क्वेश्चन बना सकते हैं। महाभारत का साहित्यिक महत्व बताइए, अति महत्वपूर्ण है प्यारे विद्यार्थियों। नंबर छह, कालिदास पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, बढ़िया क्वेश्चन। या फिर इसकी जगह रामायण पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, ये भी आ सकता है। लेकिन महाभारत और रामायण दोनों एक जगह ना आकर के एक सेक्शन बी में तो एक सेक्शन सी में दे सकता है। इस तरीके से भी तैयार कर लेना कि बी वाले में आपको छोटा लिखना होगा 200 शब्दों में दो ही पेज, जबकि सेक्शन सी में आपको 500 शब्दों में 5 पेज निबंधात्मक लिखना होगा। उसके बाद देखो नंबर सात, मुगल स्थापत्य की प्रमुख विशेषताएं या मथुरा शैली की प्रमुख विशेषताएं लिखिए। मुगल स्थापत्य वाली तो जरूर तैयार कर लेना। उसके बाद नंबर आठ, राजपूत चित्रकला शैली से आप क्या समझते हैं बताइए। नंबर नौ, ब्रह्म समाज पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए या फिर भक्ति आंदोलन के ऊपर भी टिप्पणी आती है, केवल इतना लिखा हुआ आएगा भक्ति आंदोलन। बस आपको समझना है कि भक्ति आंदोलन के अंदर मेरे को क्या-क्या बताना है, भक्ति आंदोलन की शुरुआत कैसे हुई, उसके प्रमुख संत कौन से हैं, भक्ति आंदोलन की प्रमुख विशेषताएं क्या रही, इनके बारे में आपको बताना होगा। नंबर दस, रविंद्रनाथ टैगोर या फिर दयानंद सरस्वती, ज्यादा इंपॉर्टेंट तो रविंद्रनाथ टैगोर ही है प्यारे विद्यार्थियों, लेकिन क्या पता खुदा न खास्ता टैगोर वाला न दे करके स्वामी दयानंद सरस्वती, जो कि इसकी जगह आर्य समाज भी लिख सकता है, एक ही बात होगी क्योंकि आर्य समाज की स्थापना दयानंद सरस्वती ने ही की थी। तो स्वामी दयानंद सरस्वती के सामाजिक और सांस्कृतिक विचार बताइए या उनका योगदान का मूल्यांकन कीजिए। तो अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो ये थे आपके सामने खंड ब के दस टॉप मोस्ट क्वेश्चन जो आपको पेपर में देखने को मिलेंगे। बस आप तो इनको अच्छी तरीके से तैयार कर लो प्यारे विद्यार्थियों। जो मैं बार-बार कह रहा हूं, ज्यादा लिखना, सुंदर और स्पष्ट लिखना है प्यारे विद्यार्थियों, जिससे ज्यादा से ज्यादा नंबर आ सके प्यारे विद्यार्थी, ठीक है ना। उसके बाद में आगे देखो खंड से या सेक्शन सी, ये अति महत्वपूर्ण है क्योंकि ज्यादा अंकों का सेक्शन तो यही है ना प्यारे विद्यार्थियों, तो इसलिए इसे तो अच्छी तरीके से तैयार करना ही होगा। देखो खंड से सेक्शन सी पेपर में कुल पांच प्रश्न होंगे जी, जिनमें से कोई तीन प्रश्न करने हैं आपको। कितने करने होंगे? तीन, जबकि पिछले वर्ष तो एक ही करना था, लेकिन पेपर भी तो डेढ़ घंटे का था ना जी, इस बार तीन घंटे का है। पाँच सौ शब्दों में उत्तर देना होगा, जो कि एक क्वेश्चन वो पंद्रह अंक का होगा, तो तीन इंटू पंद्रह बराबर पैंतालीस अंक का होगा सेक्शन सी।
जो कि खंड से, इसमें पांच क्वेश्चन आएंगे, आपको कोई तीन करने होंगे, तो ये पांच तैयार कर लेना प्यारे विद्यार्थियों। उम्मीद है पांचों पांच नहीं तो चार, चार नहीं तो तीन तो जरूर ही मिलेंगे। मैंने एक दो या लगा करके भी लिख दिए, अगर समय हो तो इनको भी तैयार कर सकते हो, अगर इनको नहीं करते तो कोई बात नहीं, इनको जरूर तैयार कर लेना। ये मत सोचना अपने दिमाग के अंदर कि होशियार जी सर ने ज़्यादा बता दिए, ना जी ना, ज़्यादा नहीं, ये अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन बताए हैं मैंने जिनको आपको तैयार करने हैं, ठीक है ना। ज़्यादा नहीं है, जो पेपर में आएंगे उससे डबल भी बता दे तो भी ज़्यादा नहीं है, जो कि मैंने तो डबल तो बना ही नहीं है इस बार। ये देखो ना, हाँ कुछ में मेरे को लगा कि ये नया करके ये भी आ सकता है, तो मैंने या लगा करके उस क्वेश्चन को भी लिख दिया है, तो आप तैयार जरूर कर लेना प्यारे विद्यार्थियों। मेरे हौसलों में अभी जान बाकी है, ये तो दौड़ भरी ही थी, अभी उड़ान बाकी है। मेरी सादगी से मेरे बारे में अंदाजा मत लगाना, ये तो शुरुआत भरी थी, अंजाम अभी बाकी है, अंजाम अभी बाकी है। बस ये कहो आप तो प्यारे विद्यार्थियों। नंबर एक, भारतीय संस्कृति की प्रमुख विशेषताएं बताइए। मैंने कहा था ना कि ये खंड ब में भी आ सकता है और स में आ सकता है, क्योंकि मैं बार बार कहते हुए चल रहा हूं कि सेक्शन बी में जो मोस्ट क्वेश्चन है ना वो सेक्शन सी में भी मिल सकते हैं, और जो सी में है ना वो बी में भी मिल सकते हैं। बस आपको तो उत्तर लिखते समय शब्द सीमा देखनी है। सेक्शन बी में है तो आपको केवल 200 शब्दों में दो पेज ही भरने हैं, तीन भर सकते हो ज्यादा से ज्यादा अगर अच्छा तैयार है तो आपके। उसके बाद में सेक्शन सी में है ना तो 500 शब्दों में पांच ही पेज भरने हैं। अब पांच की जगह छह या सात तक आप भर सकते हो, ज्यादा मत भरना प्यारे विद्यार्थियों, फिर पेपर पूरा नहीं होगा, ठीक है ना। तो इसलिए भारतीय संस्कृति की प्रमुख विशेषताएं बताइए, अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, पेपर में छपेगा, चाहे वो सेक्शन बी में छपे या सेक्शन सी में, तो इसका तो रट्टा मार लेना। या फिर सैंधव धर्म की प्रमुख विशेषताओं का वर्णन कीजिए, ये भी आने के चांस है प्यारे विद्यार्थियों। अगर ये नहीं बनाता है खुदा न खास्ता तो फिर ये बनाएगा। नंबर दो, जैन धर्म के प्रमुख सिद्धांतों का वर्णन कीजिए। Very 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 most important है, क्यों पिछली बार यहाँ पे बौद्ध धर्म के प्रमुख सिद्धांत आए थे, इस बार आपको जैन धर्म के प्रमुख सिद्धांतों का वर्णन कीजिए, ये क्वेश्चन तैयार करना है। या फिर पौराणिक धर्म की प्रमुख विशेषताओं को समझाइए, ये रिपीट हो सकता है, हालांकि पिछली बार आ चुका है सेक्शन बी में।
उसके बाद में नंबर तीन, वर्ण या आश्रम व्यवस्था से आप क्या समझते हो, इसके ऊपर आपको निबंध लिखना होगा, चाहे वो वर्ण व्यवस्था पे पूछ सकता है या आश्रम, और हो सकता है इस तरीके से भी वो क्वेश्चन बना सकता है। तो आपको तो केवल एक के ऊपर ही टिप्पणी लिखनी है, विस्तार से निबंधात्मक रूप से बताना होगा। हाँ, लैंग्वेज थोड़ी ऐसी ही होगी क्या कि आप क्या समझते हैं, जबकि इसके ऊपर आपको पांच पेज भरना है लाडी, ठीक है ना भाई। आगी बात समझ में, निबंधात्मक पांच सौ शब्दों में लिखना है। आगे देखो नंबर चार, रामायण के सांस्कृतिक और साहित्यिक महत्व का विश्लेषण कीजिए। अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, एक ये तैयार कर लेना। या फिर गुप्तकालीन कला के विकास पर लेख लिखिए, अति महत्वपूर्ण है। उसके बाद में नंबर पांच, ब्रह्म समाज या फिर राजा राममोहन राय, क्योंकि ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी, राजा राममोहन राय ने की थी। तो एक ही बात है, चाहे वो ब्रह्म समाज का पूछे या राजा राममोहन राय का पूछे, कि सामाजिक व धार्मिक योगदान का वर्णन कीजिए या उनका मूल्यांकन कीजिए, ये क्वेश्चन भी तैयार कर लेना। अगर आपको इन पांच में से तीन ही तैयार करनी है ना, तो मैं तो ये कहूंगा एक तो तैयार कर लेना भारतीय संस्कृति प्रमुख विशेषताएं, वेरी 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 मोस्ट है, ठीक है ना। एक तैयार कर लेना जैन धर्म के प्रमुख सिद्धांतों का वर्णन कीजिए, और एक तैयार कर लेना रामायण के सांस्कृतिक और साहित्यिक महत्व का विश्लेषण कीजिए। ये तीन तैयार कर लेना प्यारे विद्यार्थियों, और आपकी किस्मत है। मेरे अनुसार तो ये तीनों क्वेश्चन आने चाहिए, ठीक है ना। और ये तीनों आते ही खुश हो जाना कि होशियार जी सर ने कहा था वही हुआ, ठीक है ना प्यारे विद्यार्थियों। और अगर आपको आपकी किस्मत पे ज़्यादा विश्वास नहीं है, क्या पता बैड किस्मत हो, तो मेरा मानना तो ये है कि ये सारे तैयार कर लोगे तो आपको तीन तो ज़रूर मिलेंगे, इतना मैं विश्वास दिलाता हूँ। बस आप तो इन क्वेश्चनों को अच्छी तरीके से तैयार कर लो, आपका पेपर बहुत ही बढ़िया जाएगा। सदा खुश रहो, प्रेम से मस्त रहो जी। कृपया ध्यान दे, नोट, कृपया ध्यान दे, सभी प्रश्न अनुमानित है, गेस या मॉडल पेपर है, ये केवल मैंने अनुमान लगाया है पिछले वर्षों के पेपर देख करके प्यारे विद्यार्थियों। वैसे आपका मुख्य पेपर मैं नहीं बनाऊंगा और कोई पेपर सेटर होगा, मैंने तो केवल यहाँ पे गेस लगाया है, अनुमान लगाया है, अति महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताए हैं मैंने तो कि ये आ सकते हैं, इन्हें आप तैयार कर सकते हो। मारो उधर से थाकी सफलता, थाकी सफलता जी। मेरी तरफ से आप सभी को बेस्ट ऑफ लक। आपका पेपर बहुत ही बढ़िया और अच्छा जाए, ज्यादा से ज्यादा आपके नंबर आए प्यारे विद्यार्थियों, ठीक है ना। पेपर बढ़िया करना, सुंदर, अच्छा, स्पष्ट और जल्दी लिखना प्यारे विद्यार्थियों, ठीक है।
मिलते हैं अगले क्लास के अंदर एक नए गेस पेपर के साथ। तब तक खुश रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, प्रेम से मस्त रहिए। अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और लाइक करना मत भूलना प्यारे विद्यार्थियों। और मेरा गेस पेपर आपको कैसा लगा ये ज़रूर बताना प्यारे विद्यार्थियों। अगर अच्छा लगे तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना प्यारे विद्यार्थियों। ठीक है, जय हिंद, जय भारत, वंदे।